तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग युर्गन हैबरमास के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी भी ये जीवित हैं, उन्नीस सौ उनतीस से भी इनका जीवन काल चल ही रहा है, तो एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। चलिए इनका जीवन परिचय देखेंगे। तो इनका एक आदर्श वाक्य है क्या कि सारे सामाजिक जीवन का मूल आधार मुक्ति की कामना है। तो फ्रीडम बहुत महत्वपूर्ण है और सारे सामाजिक जीवन का जो मूल आधार है फ्रीडम है। तो आगे चल के हम लोग देखेंगे कि कैसे फ्रीडम आज हम लोगों की दबाई जा रही है, फ्रीडम पर फ्रीडम का किस तरह गला घोटा जा रहा है और किस प्रकार हैबरमास जो पब्लिक स्फीयर है वहाँ पर पब्लिक स्फीयर है वहाँ पर फ्रीडम की बात करते हैं। इनका जन्म जर्मनी में हुआ था और ये नव मार्क्सवादी हैं बेसिकली और फ्रैंकफर्ट स्कूल से जुड़े हुए हैं और ये द्वितीय पीढ़ी की यानी सेकंड जनरेशन के लब्ध प्रतिष्ठित आलोचनात्मक सिद्धांत शास्त्री हैं। यानी ये कुल मिला के सेकंड जनरेशन के क्रिटिकल थ्योरिस्ट हैं और न्यू मार्क्सिस्ट हैं। न्यू मार्क्सिस्ट कौन होते हैं? जो यंग मार्क्स की विचारधारा पर काम करते हैं। यंग मार्क्स का जो एलिनेशन का कॉन्सेप्ट है उसके विचारधारा को लेकर जो थिंकर्स आगे बढ़ते हैं वो न्यू मार्क्सिस्ट कहलाते हैं। तो उन्नीस सौ छप्पन में ये फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय जो जर्मनी में है वहाँ पर आए और इनकी सामाजिक अनुसंधान संस्था फ्रैंकफर्ट स्कूल के प्रसिद्ध प्रोफेसर थियोडोर अडोर्नो के शोध सहायक बन गए थे। परंतु तीन साल बाद ही स्कूल स्कूल जो मुखिया थे उस समय मैक्स होरखाइमर के साथ इनका विवाद हो गया, अतः उन्हें संस्थान छोड़ देना पड़ा और वे हाइडलबर्ग विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर बन गए। लेकिन लेकिन उनकी दृढ़ इच्छा देखिए, उन्नीस सौ चौंसठ में फिर से ये फ्रैंकफर्ट लौटे और यहाँ पर उन्होंने दर्शन शास्त्र और समाजशास्त्र के प्रोफेसर के रूप में होरकाइमर की जगह ली, कुर्सी संभाली और, और जो क्रिटिकल थ्योरी थी उसको नवीन ऊंचाइयां दी और उन्नीस सौ चौरानवे में यहाँ से ये सेवानिवृत्त हुए। फ्रैंकफर्ट समुदाय के अन्य सदस्यों की भांति हैबर पर भी हीगल और कार्ल मार्क्स का प्रभाव बहुत महत्वपूर्ण है। तो ऐसा कोई जर्मन दार्शनिक नहीं है जो उस पर हीगल का प्रभाव न रहा हो। हीगल एक बहुत महत्वपूर्ण थिंकर है और उसका जो आइडिया है स्टेट का, है ना, और आइडल स्टेट का, वो महत्वपूर्ण है, जिसके कारण वह सभी जो कंटेम्प्रेरी थिंकर्स हैं उनको प्रभावित करता है। तो इन्होंने आधुनिकता यानी मॉडर्निटी पर दिए अपने एक व्याख्यान में हीगल को आधुनिकता का जनक कहा है। तो हीगल को आधुनिकता का जनक कहा है। हीगल से ही आधुनिकता पनपी है। क्यों? क्योंकि हीगल आइडिया पर महत्वपूर्ण फोकस करते हैं। जहां पर मार्क्स केवल मैटर को महत्वपूर्ण मानते हैं, वहीं हीगल हीगल का मानना था कि न केवल मैटर बल्कि जो मूविंग फोर्स ऑफ हिस्ट्री है वो आइडिया है। तो डायलेक्टिकल आइडियलिज्म का कॉन्सेप्ट हीगल देते हैं और यहीं से फिर ये विवाद या चलता है मार्क्स और हीगल के बीच में। फिर आगे बढ़ते हैं तो जो क्रिटिकल थ्योरी है के समर्थक होने के कारण ये मार्क्स को केंद्र मानकर उसे स्वीकार, अस्वीकार और संशोधित करते हैं। तो ये मार्क्स की विचारधारा का समर्थन करते हैं, लेकिन जो मार्क्स आगे चल के एक ऑर्थोडॉक्स की तरफ बढ़ गया था और मार्क्स जिस प्रकार हर बुराई में इकोनॉमी को ढूंढ लेते हैं, तो इसका इन्होंने विरोध किया था और बाद में चल के इन्होंने उसको संशोधित भी किया है और कुछ चीज़ों को उन्होंने अस्वीकार किया है। फॉर एग्जाम्पल जो मार्क्स का इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म है, है ना, कि हर चीज़ की जो जड़ है वो इकोनॉमी है, तो ऐसा उनका मानना नहीं था कि इकोनॉमी तो ठीक है लेकिन और बहुत सी अच्छी चीज़ें हैं, फॉर एग्जाम्पल मीडिया, है ना, चर्च, स्कूल, ये सब चीज़ें भी अपना इंडिपेंडेंट अस्तित्व रखती हैं और ये भी चीज़ें प्रभावित करती हैं। तो इकोनॉमी बस नहीं है जो हर चीज़ को प्रभावित करती है। तो ये फिर आगे इनके अध्ययन पर मैक्स वेबर के तर्क संगतता या बुद्धि संगतता यानी रैशनैलिटी सिद्धांत का भी प्रभाव है। आगे चलकर देखेंगे कि कैसे मैक्स वेबर ने इनको प्रभावित किया है। जो हैबरमास है ने जहाँ संचार क्रिया सिद्धांत यानी communicative action theory, public sphere, सार्वजनिक क्षेत्र, विमर्शी लोकतंत्र, डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी, आधुनिकता व ज्ञानोदय यानी मॉडर्निटी एंड एनलाइटनमेंट जैसी अवधारणाओं का निर्माण एवं समर्थन किया है। वहीं सामंतवाद, मार्क्स के आर्थिक निर्धारणवाद, ये प्रत्यक्षवाद यानी पॉजिटिविज्म, पार्सन्स और मार्टन के फंक्शनलिज्म यानी प्रकार्यवाद तथा उत्तर आधुनिकता पोस्ट मॉडर्निज्म का विरोध किया है। तो इनका मानना था कि अभी जो आधुनिकता है वो एक अधूरा प्रोजेक्ट है, आधुनिकता है जो वो अधूरा प्रोजेक्ट है, अभी आधुनिकता ही पूरी नहीं हुई है और आप लोग कैसे आगे चल कर वो पोस्ट जो मॉडर्न थिंकर हैं, फॉर एग्जांपल लियोटार्ड, डेरिडा, इनको क्रिटिसाइज करते हैं कि अभी तो आधुनिकता ही अपने चरम बिंदु पर नहीं पहुँची है। आधुनिकता का जो महत्वपूर्ण फॉर एग्जांपल अगर विचार है तो डेमोक्रेसी है, तो डेमोक्रेसी अभी उस प्रकार से इंस्टीट्यूशनलाइज नहीं हुई है ना। डेमोक्रेसी में भी बहुत सारे इफ एंड बट हैं, है ना। तो कैसे आप पोस्ट मॉडर्निज्म में पहुँच सकते हैं जब आधुनिकता ही अभी पूरी नहीं हुई। तो आगे चलकर पढ़ेंगे कैसे उन्होंने आधुनिकता को एक अधूरा कॉन्सेप्ट माना है, एक अपूर्ण प्रोजेक्ट माना है। हैबरमास ने फ्रैंकफर्ट स्कूल की द्वितीय पीढ़ी का विद्वान तथा नव आलोचनावादी सिद्धांत नियो क्रिटिकल थ्योरी का प्रमुख निर्माता होने के रूप में तीन कार्यक्रमों की उन्होंने प्राथमिकता दी। पहला, अन्य आलोचनात्मक सिद्धांत साथियों की तरह अगस्त कॉम्टे के प्रत्यक्षवाद पॉजिटिविज्म को वो क्रिटिसाइज करते हैं, अगस्त कॉम्टे के पॉजिटिविज्म को क्रिटिसाइज करते हैं और वीना सर्कल के नव पॉजिटिविज्म को भी क्रिटिसाइज करते हैं। तो पॉजिटिव पॉजिटिविज्म या प्रत्यक्षवाद बेसिकली मानता है कि जो नॉलेज है नॉलेज है उसका एकमात्र सोर्स क्या है, उसका एकमात्र सोर्स क्या है, क्या है, साइंस। और आगे चल के इसका और ज़्यादा पोस्ट पॉजिटिविज्म ने समर्थन किया है। तो इसको आगे चल के पढ़ेंगे क्या क्या इनमें अंतर है, बारीक अंतर समझेंगे। लेकिन जो बेसिकली पॉजिटिविज्म है ये यही है कि जो नॉलेज है उसका एकमात्र स्रोत क्या है, साइंस। साइंस को ही बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं। तो बाद में चल के जो हैबरमास है ये इनको क्रिटिसाइज करते हैं। फिर दूसरे में ये नव मार्क्सवादी के रूप में समकालीन परिदृश्य के अनुसार मार्क्सवादी सिद्धांतों को व्यवहारिक तथा उपयोगी बनाने का कार्य करते हैं। इसमें तीसरा जो है तो ज्ञानोदय या प्रबोधन काल है और आधुनिकता की धारणा को आगे बढ़ाया और उत्तर आधुनिकतावाद का विरोध किया और उनका मानना था कि आधुनिकता एक अधूरा प्रोजेक्ट। नोट क्या है कि कम्युनिकेशन के तीन हिंदी पर्याय हैं, अभिव्यक्ति, संप्रेषण और संचार। आगामी प्रश्नों में इन तीनों हिंदी शब्दों का अदल बदल कर प्रयोग किया जाएगा, पर इसका जो अंग्रेजी शब्द है एक ही है। हैबरमास की प्रमुख रचनाएं देख लेते हैं तो पहला है the structural transformation of public sphere, उन्नीस सौ बासठ में बुक आती है, लेकिन उन्नीस सौ नवासी में इसका अंग्रेजी रूपांतरण आया था। Theory and practice, theory and practice उन्नीस सौ तिरसठ में, टुवार्ड्स रैशनल सोसाइटी उन्नीस सौ सड़सठ, technology and science as a as an ideology, विचारधारा के रूप में तकनीक व विज्ञान उन्नीस सौ अड़सठ में बुक आती है ये। लेजिटिमेशन क्राइसिस, वैधता का संकट उन्नीस सौ पचहत्तर में आती है। तो कैसे मॉडर्न जो स्टेट है वहाँ पर लेजिटिमेशन क्राइसिस आ रही है, इसको देखेंगे आगे चलकर। Communication and evolution of society, संचार और विकास का, संचार एवं समाज का विकास उन्नीस सौ उन्यासी। The theory of communicative action, संचारात्मक क्रिया सिद्धांत उन्नीस सौ इक्यासी। The philosophical discourse of modernity, आधुनिकता पर दार्शनिक विमर्श, ये उन्नीस सौ पचासी में बुक आती है। Between facts and norms colon contribution to a discourse theory of law and democracy, तथ्यों एवं मानकों के बीच उन्नीस सौ छियानवे में बुक आती है। Religion and rationality colon essay on reason God and modernity उन्नीस सौ अंठानवे में बुक आती है। Old Europe new Europe and core Europe दो हज़ार पाँच और डिवाइडेड वेस्ट दो हज़ार छः में बुक आती है। तो ये महत्वपूर्ण बुकें हैं, कुछ तो याद रखिएगा। तो इसमें पहली तो है ये structural transformation of public sphere, ये महत्वपूर्ण बुक है, इसको जरूर याद रखिएगा। फिर और इसमें जो नेक्स्ट बुक है लेजिटिमेशन क्राइसिस, लेजिटिमेशन क्राइसिस, इसको भी याद रखना महत्वपूर्ण है। बिटवीन फैक्ट्स एंड नॉर्म्स, ये भी महत्वपूर्ण बुक है, जिसमें उन्होंने कैसे बताया है कि इस प्रकार फैक्ट्स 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 ने हमारी चीज़ों को, हमारा जो समाज है, परिवेश है, उसको जकड़ लिया है। हम लोग नॉर्म्स के ऊपर कम फोकस कर रहे हैं। किस प्रकार फैक्ट्स और नॉर्म में अंतर है ये भी उन्होंने समझाया। हैबरमास का नव मार्क्सवाद एवं आलोचनात्मक सिद्धांत, तो मार्क्सवाद की आलोचना की है, मार्क्सवाद की आलोचना की है। हैबरमास का संबंध फ्रैंकफर्ट स्कूल व आलोचनात्मक सिद्धांत से है, इसलिए वे मार्क्स की आलोचना भी करते हैं। और आलोचना का केंद्र बिंदु क्या था, महत्वपूर्ण बिंदु क्या थे, तो आर्थिक जो निर्धारणवाद है यानी इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म है, वो आलोचना का आधार है। तो जो मार्क्स हैं और परंपरागत यानी क्लासिकल जो मार्क्सिस्ट हैं, मानते हैं कि आर्थिक तत्व अर्थव्यवस्था ही समाज में परिवर्तन का मूल कारण है, है ना। तो मार्क्स क्या कहते हैं कि economic structure is basic structure, economic structure is basic structure, यानी जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वही बेसिक स्ट्रक्चर है और all other structure are based on economic structure. और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर से ही सभी स्ट्रक्चर, फॉर एग्जांपल मीडिया हो गई, चर्च हो गई, स्कूल हो गई, ये सभी जो इंस्टीट्यूशन है ये सभी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पर ही बेस्ड हैं और उसी के द्वारा कंट्रोल होते हैं। लेकिन बाद में हैबरमास बताते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, आइडियाज़ भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और जो ऊपर के इंस्टीट्यूशन है वो भी अपना इंडिपेंडेंट अस्तित्व रखते हैं। तो ये इकोनॉमी जो मार्क्स इकोनॉमिक डिटर्मिनिज्म का कॉन्सेप्ट देते हैं उसको ये, इसका ये विरोध करते हैं। अर्थव्यवस्था ही राज्य व राजनीति को नियंत्रित करती है, इसके पास उत्पादन के साधनों का स्वामित्व होता है। तो class which controls the economic structure also control the super structure. राज्य पर उसी वर्ग का नियंत्रण तथा प्रभुत्व होता है, जैसा कि पूंजीवाद में पूंजीपति वर्ग का प्रभुत्व होता है। तो ये इसकी आलोचना करते हैं। लेकिन हैबरमास इस आर्थिक निर्धारणवाद के आलोचक हैं। उनके अनुसार आज सांस्कृतिक व राजनीतिक जीवन बदल गया है। आज अर्थव्यवस्था राज्य व्यवस्था तथा राजनीति को प्रभावित नहीं करती, बल्कि इसका इस बल्कि इसका उल्टा है। तो आज अर्थव्यवस्था राज्य व्यवस्था तथा राजनीति को प्रभावित नहीं करती, बल्कि राजनीति और जो राज्य व्यवस्था है वो अर्थव्यवस्था को प्रभावित करती है। तो स्टेट भी अब अर्थव्यवस्था को कंट्रोल करने लगा है ना। तो वेलफेयर स्टेट का आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा। तो state time to time intervention करता है, जिससे के माध्यम से जो मार्केट है वो फेयर बना रहे हल्का सा। तो ये बात है। आगे, आज राज्य स्वयं अर्थव्यवस्था की दिशा निर्धारित करता है। उदाहरण के लिए 1990 में, 1990 के बाद हमारा जो देश में जो आर्थिक उदारवाद, निजीकरण और वैश्वीकरण आया, इसका निर्णय तत्कालीन नरसिम्हा राव सरकार यानी राज्य ने ही किया है ना। तो राज्य बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने लगा, राज्य को आप इग्नोर नहीं कर सकते। आर्थिक शोषण की बजाय मनोवैज्ञानिक और नजाती शोषण हो रहा है। तो अब आर्थिक शोषण कम हो रहा है, लेकिन साइकोलॉजिकल शोषण या साइकोलॉजिकल शोषण और निजाति जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है, इथनिक जो एक्सप्लॉयटेशन है वो ज़्यादा हो रहा है। कैसे? तो हैबरमास के अनुसार समकालीन विकसित समाज में श्रमिक आर्थिक अभाव तथा शोषण के शिकार नहीं है। क्यों? क्योंकि श्रमिकों के पास भी अब थोड़ा बहुत पूंजी आ गई है, थोड़ा बहुत उनको सुविधाएं मिलने लगी हैं, है ना। उनकी जो आर्थिक हालत है और पगार अच्छी हो गई है, पर उनका मनोवैज्ञानिक और नजाती शोषण हो रहा है। तो उन्हें बार बार बताया जा रहा है तुम मजदूर हो, तुम सेकेंडरी क्लास से बिलोंग करते हो, है ना, तुम हैव नॉट्स की क्लास से हो, तुम्हारे पास वो सुविधाएं नहीं हैं। तो और, और जो उनका जाति संघ मतलब शोषण होता है, यानी इथिकल, सॉरी इथिकल का है ये एथनिक जो शोषण होता है वो भी होता है। बार बार उनको उनकी एथनिसिटी याद दिलाई जाती है। हाँ, ये बात। अर्थात शोषण का स्वरूप अब बदल गया है, तो अब साइकोलॉजिकल शोषण ज़्यादा हो रहा है। आधार के साथ साथ संरचना का भी महत्व है। तो बेस के साथ साथ बेस के साथ साथ सुपर स्ट्रक्चर भी महत्वपूर्ण है। सुपर स्ट्रक्चर में कौन आएगा? मीडिया आएगी, चर्च आएगा, स्कूल आएंगे, ये भी महत्वपूर्ण। मार्क्स ने अपने ऐतिहासिक भौतिकवाद में केवल बेस को ही परिवर्तन का कारण माना है तथा अधि संरचनाओं यानी सुपर स्ट्रक्चर की उपेक्षा कर दी। जबकि हैबरमास के अनुसार अधि संरचना के एक तत्व के रूप में कम्युनिकेशन की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कम्युनिकेशन महत्वपूर्ण भूमिका होती है परिवर्तन में। तो कम्युनिकेशन का कार्य कौन करता है? मीडिया करती है। तो मीडिया का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है।
हैबरमास ने इस संदर्भ में अभिव्यक्तिशील तर्क यानी कम्युनिकेटिव रीजन को महत्वपूर्ण अवधारणा दी है, जिसके तहत आधार तथा संरचना के निर्माण में संचार की भूमिका निर्णायक होती है। तो आज आप देख रहे होंगे कि मीडिया हर चीज़ को कंट्रोल करती है और जिसका कंट्रोल मीडिया में हो गया, आपने अभी देखा होगा कि अडानी ने एनडीटीवी को एक प्रकार से ओवरटेक कर लिया है। ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि जब अडानी के अभी उसके ऊपर आरोप लगे थे कि उन्होंने कुछ कब्जा किया, उनके शेयर बहुत नीचे चले गए थे, लेकिन मीडिया ने एक नैरेटिव दूसरा चेंज कर दिया। मीडिया ने क्या नैरेटिव दिया कि ये भारत की बेइज्जती हो रही है, भारत का एक व्यक्ति जो आगे बढ़ रहा है उसको विश्व वैश्विक अर्थव्यवस्था के जो वैश्विक संरचनाएँ हैं उसको गिराने का काम कर रही हैं। तो नेशनलिज्म हावी हो गया, तो मीडिया ने पूरा खेल ही बदल दिया और रातों रात जो उसके शेयर गिरे थे उनमें स्टेबिलिटी आ गई। तो मीडिया इतना महत्वपूर्ण है ये बात। तो ये नेक्स्ट है विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रभुत्वकारी भूमिका। कार्ल मार्क्स वर्ग प्रभुत्व एवं शोषण का एकमात्र कारण आर्थिक संसाधनों पर अमीरों का कब्जा मानते हैं, लेकिन हैबरमास ने आधुनिक पूंजीवादी प्रभुत्वकारी शक्तियों में विज्ञान व तकनीकी, साइंस और टेक्नोलॉजी को शामिल किया है, क्योंकि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के अप्रत्याशित विकास ने मानव की स्वतंत्र सोच, तार्किकता और मौलिकता को समाप्त कर दिया। तो आप 24 घंटे आप मोबाइल में ही बिजी रहते हैं, रील्स देखा, फलाना ढिकाना, हर चीज़ किया। तो अब आपकी जो मौलिक सोच है, जब आप बचपन में हम हम लोग मोबाइल वोबाइल नहीं होता था, आदमी शहर में चला गया, कुछ भी करता रहा, है ना, खेल खेल में बिजी रहा, आपस में आदमी बहुत सारे चीज़ें आदमी करता था, लोग दोस्तों के साथ चीज़ों को सीखते भी थे हम लोग। लेकिन अब अब हर व्यक्ति आप देखें मोबाइल में बिजी है, है ना। अभी एक प्रकरण हुआ था जहाँ पर एक बच्चा था, मोबाइल में मतलब सोते हुए मोबाइल में, है ना, पबजी खेल रहा था। तो ये है ना जो मौलिक सोच है, है ना, हमारी मौलिक सोच पर अब पूरी तरह से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का जो प्रभुत्व है साबित हो चुका है ना। आप कोई भी चीज़ें एक बार सर्च कर लीजिए, अगर आप मोबाइल सर्च कर लीजिए, है ना, एप्पल का मोबाइल या किसी चीज़ का मोबाइल आप एक बार सर्च कर कर लीजिए कहीं किसी साइट पे, आपको जो भी यूट्यूब खोलेंगे आप, है ना, फेसबुक खोलेंगे, कुछ भी खोलेंगे, इंस्टाग्राम, हर जगह आपको वही ऐड दिखाई देगा। तो हमारी जो स्वतंत्र सोच है, हम जो निर्णय ले सकते थे कि हमें कौन सी चीज़ें पसंद है, कौन सी नहीं चीज़ें पसंद है, वो चली गई है। अब हमें बार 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 वही वही चीज़ दिखा दिखा के एक बार हम लोग उससे प्रभावित हो जाएंगे और चीज़ को खरीद लेंगे। ऐसा सबके साथ होता है, ये मतलब हमारे सब साथ नहीं है, सबके साथ हुआ है। आप चीज़ों को रिलेट भी कर रहे होंगे। तो हैबरमास का जो आदर्श वाक्य है कि सारे सामाजिक जीवन का मूल आधार मुक्ति है। तो मुक्ति किस प्रकार की है? सामाजिक, आर्थिक और ये जो मनोवैज्ञानिक जो हम लोग धंसते जा रहे हैं इस है ना, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के आवरण में, इससे मुक्ति की बात करता है वह। तो विज्ञान और तकनीक से मुक्ति की कामना है ना, ये है, पर कुठाराघात किया जाना चाहिए। हैबरमास का आलोचनात्मक सिद्धांत यानी हैबरमास की जो क्रिटिकल थ्योरी है, तो मार्क्सवादी होते हुए भी हैबरमास ने कट्टर मार्क्सवाद को स्वीकार किया। तो जो ऑर्थोडॉक्स ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिज्म है, फॉर एग्जांपल जो यूएसएसआर था वहाँ पर कट्टर मार्क्सवाद फॉलो किया गया। इसका परिणाम क्या हुआ कि वहाँ पर कुछ विशिष्ट लोगों का, कुछ ही लोगों का पूरे राज्य पर या पूरे ना यूएसएसआर पर कब्जा हो गया। तो जो मार्क्सवाद का ओरिजिनल स्वरूप था, जहाँ पर मार्क्स ने प्रेडिक्ट किया था कि जो जो मजदूर वर्ग है उसका शासन होगा, वो समाप्त हो गया, है ना। कुछ ही विशेष लोगों का, एलिट लोगों का कब्जा हो गया, तो इसका वो विरोध करता है हैबरमास। साथ ही मार्क्सवाद को समकालीन समाज में अधिक से अधिक प्रासंगिक बनाने के लिए भी उसका निर्माण किया। तो मार्क्स भले एज अ आइडियोलॉजी आज उसका कोई महत्व नहीं है ना। हाँ, क्यों? क्योंकि यूएसएसआर के विघटन के बाद अब मार्क्सवाद एज आइडियोलॉजी तो नहीं बची है, लेकिन मार्क्सवाद हमेशा, मार्क्सिज्म हमेशा एक विचारधारा के रूप में, एक विचारधारा के रूप में या एक रेड लाइट के रूप में हमेशा जीवित रहेगा। कैसे? तो हमेशा जो कैपिटलिज्म है या कैपिटलिस्ट स्टेट है उन्हें ये हमेशा याद दिलाता रहेगा कि अगर आपने बहुत ज़्यादा अपनी जनता का शोषण किया, मजदूरों का शोषण किया, तो एक दिन रिवोल्ट हो जाएगा। इसलिए इस कोई भी स्टेट आज कितने भी बड़ी स्टेट हो, वेलफेयर कदम उठाने से बाज नहीं आती है, है ना। तो वेलफेयर कदम क्यों उठाए जाते हैं? क्यों? क्योंकि ये मार्क्स का ही प्रभाव है, मार्क्सिज्म का ही प्रभाव है कि अब जो स्टेट है वो थोड़ा सा बैलेंस्ड हो गया है, बैलेंस्ड हो गया। तो भले मार्क्स एज आइडियोलॉजी उसका कोई महत्व न रह गया हो, लेकिन मार्क्स मार्क्सिज्म एज फिलॉसफी आज भी अस्तित्व में है और हमेशा रहेगी जब तक कैपिटलिज्म है तब तक। हैबरमास का नव मार्क्सवाद जर्मन समाजशास्त्री मैक्स वेबर, मनोवैज्ञानिक फ्रायड और अमेरिका में अमेरिका के जो भाषाविद हैं नोम चॉम्स्की से प्रभावित है। इसको देखेंगे कैसे। हैबरमास का आलोचनात्मक व नव मार्क्सवादी सिद्धांत संप्रेषण का युक्त युक्त या तार्किक सिद्धांत, तो रैशनल थ्योरी ऑफ कम्युनिकेशन कहलाता है। हैबरमास व उसकी बुद्ध संगतता का हैबरमास पर प्रभाव, तो वेबर थोड़ी वेबर और उसकी बुद्ध संगतता का हैबर पर प्रभाव पड़ा है। तो बेसिकली जो वेबर है, मैक्स वेबर है, वो तीन प्रकार की अथॉरिटी के बारे में बताता है। तो एक ट्रेडिशनल अथॉरिटी है, परंपरागत अथॉरिटी है, है ना, जहाँ पर आप आप फॉर एग्जांपल अपने माता पिता बुजुर्गों की चीज़ को, है ना, उनके आदेशों को क्यों मानते हैं? क्यों? क्योंकि वो उनकी एक परंपरागत अथॉरिटी है, उनकी परंपरागत ट्रेडिशनल अथॉरिटी है, इसलिए आप उनकी आदेशों का पालन करते हैं। फिर है करिज्मेटिक यानी करिश्माई लीडरशिप। तो फॉर एग्जांपल वर्तमान में अगर कहा जाए तो मोदी जी की जो लीडरशिप है एक करिश्माई लीडरशिप है और उन्हीं के तले पूरा एक आवरण तैयार कर दिया गया है। लेकिन, लेकिन थर्ड जो है legal rational, legal rational authority, legal rational authority. तो लीगल रैशनल अथॉरिटी ये सबसे महत्वपूर्ण क्यों है? क्यों क्यों? क्योंकि रैशनलिटी पर बेस्ड है ना, ये तार्किकता पर बेस्ड है। इस पर कोई ये जो अथॉरिटी है ये इस पर कोई लाग लपेट नहीं है ना, ये महत्वपूर्ण है और इसको लॉ के द्वारा मेंटेन किया गया। हैबरमास ने मैक्स वेबर के बुद्धि संगतता या तार्किकता को लिया है, जहां मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद व्यक्ति को हाशिए पर डाल देता है, वहीं वेबर व्यक्ति की बुद्धि संगत क्रिया यानी रैशनल एक्शन को सामाजिक परिवर्तन में महत्वपूर्ण मानता है। फ्रायड का मनोविज्ञान और हैबरमास, तो जो सिगमंड फ्रायड का दावा है कि उनका मनोवैज्ञानिक विश्लेषण यानी साइको एनालिटिकल जो थ्योरी है अनुभविक यानी एम्पिरिकल है, जो मनुष्य के व्यक्तिगत संसार का भली प्रकार अध्ययन करती है। कैसे? ऑब्जर्वेशन के माध्यम से। ऑब्जर्वेशन के माध्यम से मनुष्य के जो व्यक्तिगत संसार है उसको समझा और पढ़ा जाता है। हैबरमास का आलोचनात्मक सिद्धांत मुख्यतः एक अभिव्यक्तिशील कम्युनिकेटिव एक्शन का सिद्धांत है, इसका आधार विक्रम फ्रायड का मनोविज्ञान। नोम चॉम्स्की, हाँ, नोम चॉम्स्की और हैबरमास। तो अमेरिकी विद्वान नोम चॉम्स्की के भाषाविद यानी लिंग्विस्टिक अप्रोच का भी हैबरमास पर प्रभाव पड़ा है। हैबरमास भी मानते हैं कि भाषा को प्रयोग में लाकर हम सार्वभौमिक नियमों को बना सकते हैं। तो बेसिकली जो नोम चॉम्स्की है वो भाषा को महत्वपूर्ण मानते हैं, इसके माध्यम से हम चीज़ों को कम्युनिकेट करते हैं। तो इसी प्रकार मैक्स वेबर भी, सॉरी हैबरमास भी ये मानते हैं कि भाषा एक महत्वपूर्ण फैक्टर है, इसके माध्यम से हम चीज़ों को कम्युनिकेट करते हैं। भाषा जो कि इसका प्रयोग कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है मीडिया के द्वारा, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है भाषा। हैबरमास के आलोचनात्मक सिद्धांत के नवीन मानक, तो न्यू नॉर्म्स क्या है? पहला है संप्रेषण व विवेक पर बल, तो कम्युनिकेशन और रीजन पर इसमें विश्वास दिया किया जाता है। तो थियोडोर अडोर्नो और खाइमर आदि आलोचनात्मक सिद्धांतवादियों के बजाय हैबरमास कम्युनिकेशन को प्राथमिकता देते हैं। साथ ही मैक्स वेबर से प्रभावित हो बुद्ध संगतता या विवेक रैशनैलिटी को भी आवश्यक मानते हैं, क्योंकि संप्रेषण में विवेक का महत्वपूर्ण स्थान होता है। अभिव्यक्तिशीलता व भाषा पर बल, जहां मार्क्स कार्य व श्रम पर अधिक जोर देता है, वहीं मैक्स वेबर संप्रेषण व भाषा लैंग्वेज को अपने विश्लेषण का केंद्रीय आधार मानता है। मैक्स वेबर ने अपने प्रसिद्ध कृति द थ्योरी ऑफ कम्युनिकेशन 1986 में संप्रेषण व भाषा को महत्वपूर्ण माना। तो अभी भी आ, हम इतने सक्षम नहीं हुए हैं कि हम अपनी चीज़ों को सही रूप में स्पष्ट कर सकें। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हमें भाषा का सही ज्ञान होना चाहिए, है ना। भाषा अभी भी इतनी विकसित नहीं हुई है। फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं ना कि ना हम इसे व्यक्त नहीं कर सकते हैं, है ना। जो एक्सपीरियंस है इसे हम व्यक्त नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आज तक ऐसी भाषा बनी ही नहीं जिसे व्यक्त किया जा सके, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें हम व्यक्त नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए कम्युनिकेशन महत्वपूर्ण होता है। हैबरमास का तर्क है कि हमें एक ऐसे समाज का निर्माण करना है जो स्वतंत्र व अभिव्यक्तिपरक हो, जहां व्यक्ति बिना किसी दबाव या बंधन के अपने विचारों को संप्रेषित कर सके। तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होना चाहिए किसी प्रकार का।
व्यक्ति के विचारों में। साम्यवाद और पूंजीवाद की आलोचना, तो हैबरमास का मानना है कि बीसवीं सदी में आलोचनात्मक सिद्धांत के पुनर्निर्माण की जरूरत इसलिए है क्योंकि रूसी क्रांति से पैदा हुआ साम्यवाद शोषणकारी व निरंकुश स्टालिन स्टालिनवाद और टेक्नीशियन सामाजिक प्रबंधन यानी टेक्निकल सोशल मैनेजमेंट में बदल चुका है। तो स्टालिनवाद का वो बेसिकली विरोध करते थे, तो जो रूढ़िवादी मार्क्सवाद है उसका वो सब विरोध करते हैं और इसमें स्टालिनवाद या लेनिनिज्म आ जाता है, तो इसका भी वो विरोध करते हैं, है ना। प्रत्यक्षवाद की आलोचना, क्रिटिसिज्म ऑफ पॉजिटिविज्म। प्रत्यक्षवाद सामाजिक विज्ञानों का अध्ययन प्राकृतिक विज्ञान की तरह करना चाहता है। प्रत्यक्षवाद सामाजिक विज्ञानों का अध्ययन प्राकृतिक विज्ञान की तरह करना चाहता है। तो जो सामाजिक सोशल साइंस है उसको ये साइंस के रूप में या प्योर साइंस के रूप में उसका अध्ययन करना चाहता है। कौन? प्रत्यक्षवाद। तथा तथ्यों पर बल देता है, फैक्ट्स पर ज़्यादा महत्वपूर्ण बल देता है और मूल्यों के भी नकारता है, यानी वैल्यूज को ये इग्नोर करता है। पर अन्य आलोचनात्मक सिद्धांतकारों की तरह हैबरमास प्रत्यक्षवाद के कट्टर विरोधी हैं। बिना सर्कल के न प्रत्यक्षवाद यानी नियो पॉजिटिविज्म के विरोध में वे मानते हैं केवल तथ्यों, तर्क या विज्ञान से सामाजिक यथार्थवाद को नहीं समझा जा सकता है, मूल्यों का अध्ययन भी आवश्यक है। तो अगर आप वैल्यूज को नहीं पढ़ेंगे, लोगों की वैल्यूज क्या है, भावनाएं क्या है, उसको नहीं समझेंगे तो फैक्ट इकट्ठा भी कर लेंगे ना आप, क्या कर लेंगे आप? कोई भी चीज़ फैक्ट है, सूर्य पूर्व से उगता है, ये फैक्ट का क्या काम है अगर आप इसको वैल्यू में नहीं बदल सकते? तो अगर इसके कोई व्यक्ति के जीवन में कोई वैल्यूएबल इम्पैक्ट पड़ता है तभी तो इस चीज़ का महत्व है, लेकिन फैक्ट इकट्ठा करके आप कर ही क्या लेंगे। तो यह है। अपनी पुस्तक नॉलेज एंड ह्यूमन में वो लिखते हैं कि प्रत्यक्षवाद ने न केवल प्राकृतिक दुनिया वरन सामाजिक दुनिया को समझने में भी हमारी क्षमताओं को सीमित कर दिया। किसने? प्रत्यक्षवाद ने ना। क्यों? क्योंकि साइंस की एक लिमिट है यार, साइंस की भी लिमिट है। साइंस ऐसा नहीं है कि साइंस बियॉन्ड द लिमिट जा सकता है, साइंस की भी लिमिट है। और जब हम ये मान लेते हैं कि हर नॉलेज का जो सोर्स है साइंस है, तो हम अपने नॉलेज को लिमिट कर रहे हैं, हम अपने नॉलेज को लिमिट कर रहे हैं, हम अपने नॉलेज को साइंस से इक्वेट कर रहे हैं, साइंस तक ही लिमिट कर रहे हैं। बियॉन्ड साइंस कुछ एक्सपीरियंस होते हैं जो हर व्यक्ति ने एक्सपीरियंस किया है, जिसको बताया नहीं जा सकता, लेकिन है, चीज़ें हैं। तो अगर आप कह, कह देंगे केवल साइंस है, इसके बियॉन्ड कुछ नहीं है, तो फिर साइंस भी तो पूरी नहीं है। मेडिकल में भी बहुत सारे चमत्कार होते हैं, हर जगह चमत्कार होते हैं, हर जगह चीज़ें बियॉन्ड द साइंस जाती हैं। तो साइंस ही केवल महत्वपूर्ण नहीं है, और बहुत और भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। नेक्स्ट है कि उदारवादी लोकतंत्र का विरोध तथा विमर्शी लोकतंत्र का समर्थन। हैबरमास के अनुसार लोकतंत्र का सार रूप में राजनीतिक चर्चा पर चर्चा, विचार विमर्श, पॉलिटिकल डिस्कशन और डिलिब्रेशन है। क्या लोकतंत्र का सार रूप क्या है? राजनीतिक और राजनीतिक चर्चा पर चर्चा और विचार विमर्श। तो बेसिकली जो डेमोक्रेसी थी शुरू में, तो वो डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी ही थी। आगे चल के हम देखेंगे कि वो डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी को हैबरमास महत्वपूर्ण मानते हैं।
डेमोक्रेसी का जो वास्तविक मतलब होता है वो डिलिब्रेशन ही होता है। जब तक आप चार लोगों के साथ बैठकर, है ना, चाय पर चर्चा नहीं करेंगे तब तक आम सहमति कैसे बनेगी, है ना। आज आ, हम देखते हैं कि संसद में बिल पास हो जाते हैं, लोग आते हैं जाते हैं, विशेष फर्क नहीं पड़ता है, लोगों को भी बहुत नहीं फर्क पड़ता है। क्यों? क्योंकि जो हमारी जो मूल प्रवृत्ति है वो कहाँ है? इंटरनेट में है, टिकटॉक में है ना। तो हम लोग जो हमारे जीवन से जुड़े हुए महत्वपूर्ण मुद्दे, पॉलिटिकल मुद्दे हैं, उनको समझ नहीं रहे। हमारा तो ध्यान फेसबुक पे है, है ना, सीमा हैदर पे है, पता नहीं कहाँ कहाँ है। हमारा ध्यान अपने मुद्दों पर नहीं है, अपने जो हित के मुद्दे हैं वहाँ पर नहीं है। तो यही है राजनीतिक जो चर्चा परिचर्चा है, विचार विमर्श है, वो डाउन होता जा रहा है। लेकिन लेकिन ये लोकतंत्र का सार है और यही डाउन होता जा रहा है। बीसवीं सदी में दो चीज़ों ने लोकतंत्र को बिगाड़ दिया है। पहला, उदारवादी पूंजीवाद। तो इस व्यवस्था ने राजनीति को बाजार संबंधों में ढाल दिया है, जहाँ शक्तिशाली आर्थिक गुटों और समूहों के पारस्परिक समझौते से राजनीति चलती है। ऐसी व्यवस्था में तर्क संगत व स्वतंत्र राजनीतिक चर्चा नहीं होती, क्योंकि सत्ता पर शक्तिशाली पूंजीपति पूंजीपति जो गुट होता है हावी होता है। तो जो उदारवादी पूंजीवाद है, यहाँ पर बाजार यानी मार्केट महत्वपूर्ण हो चुका है, है ना। और यहाँ पर स्वतंत्र और तर्कशील तर्कशील और स्वतंत्र राजनीतिक परिचर्चा क्यों नहीं हो पाती है? क्योंकि पूंजीपति, है ना, मीडिया में नहीं चाहेंगे कि स्वतंत्र और तर्क संगत चर्चा हो। अब मीडिया को खरीद लिया गया है ना, एक गोदी मीडिया का नाम आपने सुना होगा। तो आप लोगों को वही वही चीज़ें दिखाई जाती हैं, वही वही चीज़ें आप देख देखते हैं हर जगह, फेसबुक, इंस्टाग्राम, है ना, हर जगह आप वही चीज़ें देखते हैं जो सरकार का समर्थन करती हैं, जो पूंजीपतियों का समर्थन करती हैं, जो उनका प्रचार करती हैं। आपकी जो मौलिक सोच है वो समाप्त हो चुकी है। तो जो उत्तर पूंजीवाद है ये मार्केट फोर्सेस को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानता है। तो मार्केट फोर्सेस को रनिंग अगर हमेशा हमको करना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि है ना, लोगों को केवल वही दिखाया जाए, ऐसे चीज़ें दिखाई जाएं, ऐसा एडवर्टाइजमेंट, है ना, ऐसे विज्ञापन दिखाए जाएं जिससे कि लोग बहुत ज़्यादा तर्कसंगत और स्वतंत्र राजनीतिक चर्चा ना कर सकें। जनसंपर्क के साधन, तो मीडिया भी आजकल तर्क वितर्क और सही सूचना का प्रसार नहीं करता है ना, गोदी मीडिया। यह दो ही काम करता है, व्यापारिक हितों को बढ़ाना और घटिया मनोरंजन। हाँ, तो ये क्या करता है मीडिया, क्या करता है मीडिया? मीडिया ने अभी जो अडानी वाला केस हुआ था उसको सही फैक्ट दिखाने की जगह सही फैक्ट दिखाने की जगह इसको राष्ट्रवाद से जोड़ दिया। तो मीडिया भ्रमित कर रहा है। आज मीडिया मीडिया के जो एंकर हैं आपने देखा होगा वो किसी एक पार्टी विशेष के समर्थक नजर आते हैं, है ना। उनका जो न्यूट्रल न्यूट्रलिटी है वो एक प्रकार से गायब होती जा रही है। वो अपने विचार प्रस्तुत कर रहे हैं, जबकि एक संवाददाता या कि जो एंकर होता है उसका ये कतई काम नहीं होता है कि वो अपनी विचारधारा रखे, वो चीज़ों को खोल के रखे सबके सामने और लोगों को डिसाइड करने दे कि वो क्या चाहते हैं, है ना। वो अपना विचार किसी के ऊपर मत थोपे, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है।
विमर्शी लोकतंत्र यानी डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी और हैबरमास। तो हैबरमास ने अपनी प्रसिद्ध कृति between facts and norms contribution toward discourse theory of law and democracy उन्नीस सौ छियानवे बिटवीन फैक्ट्स एंड नॉर्म्स में विमर्शी लोकतंत्र यानी डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी का समर्थन किया है। ये बेसिकली जो डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी है ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी से प्रभावित है, जहाँ पर व्यक्ति आपस में किसी भी चीज़ पर, किसी भी मुद्दे पर चर्चा कर सकते हैं। तो यह लोकतंत्र वोट केंद्रित है। तो लोकतंत्र वोट केंद्रित होने की बजाय बातचीत केंद्रित होना चाहिए, टॉक सेंटर्ड होना चाहिए। जब हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को देखेंगे, समझेंगे, है ना, चीज़ों के ऊपर बात करेंगे तभी ना चीज़ों को समझेंगे। तो यह बहुमतवाद की अपेक्षा अल्पसंख्यक राय व विचारों को भी महत्व देता है। तो जब हम टॉक करेंगे, हर व्यक्ति को मौका देंगे कि वो अपनी विचारधारा रख सके, तभी तो अल्पसंख्यक राय और विचारधाराओं को मौका मिलेगा अपने विचार व्यक्त करने में। हाँ, अगर मेजोरिटी ही अपनी बात रखती रहेगी तो जो अल्पसंख्यक हैं, जो तभी कुछ ले लोग हैं, उनकी तो बात ही नहीं सामने आएगी। इस तो इस प्रकार से लोकतंत्र रहे ना रहे, क्या मतलब, तो भीड़ तंत्र हो गया। इस लोकतंत्र में सार्वजनिक बहस और विचार विमर्श के द्वारा किसी मुद्दे पर पारस्परिक समझदारी विकसित कर एकमत हुआ जाता है। हैबरमास राजनीतिक सहभागिता, गणतंत्रवाद और विचार विमर्श के लिए संचारी कार्यवाही यानी कम्युनिकेटिव एक्शन को अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं, ना। तो कम्युनिकेशन बहुत महत्वपूर्ण है, और कम्युनिकेशन किसके माध्यम से वर्तमान में हो रहा है? मीडिया के द्वारा हो रहा है। मीडिया केवल टेलीविज़न वाली मीडिया नहीं, इसके इसमें फेसबुक, सोशल मीडिया भी शामिल है ना, फेसबुक, ट्विटर, है ना, इंस्टाग्राम, ये सभी शामिल है। तो यहाँ पर भी एक विशेष प्रकार के दिशा निर्देशित या स्पॉन्सर्ड ऐड आते हैं, आपने देखा होगा। तो ये सब चीज़ें हमारी जो मौलिक सोच है, हमारी स्वतंत्र सोच है, उसको प्रभावित करने का काम किया जा रहा है। हैबरमास का मानना है कि वर्तमान में लोकतंत्र और पूंजीवाद के मध्य तनाव पैदा हो गया है। इसका कारण यह है कि उत्तर सॉरी उदार पूंजीवादी देशों में परिचर्चा और स्वतंत्र विचार विमर्श का क्षेत्र संकीर्ण हो गया है। संचार साधनों व मीडिया पर स्वामित्व जो स्थापित कर पूंजीपति वाणिज्यिक घराने सार्वजनिक परिचर्चा का प्रयोग स्वहित के लिए कर रहे हैं। इस स्थिति से छुटकारे के लिए हैबरमास आदर्श अभिव्यक्ति स्थिति यानी आइडल स्पीच कंडीशन व आइडल स्पीच आइडल स्पीच कम्युनिटी यानी आदर्श अभिव्यक्ति समुदाय को आवश्यक मानते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ पब्लिक स्फीयर। तो उदार पूंजीवाद, जनसंपर्क के साधनों और विज्ञान व तकनीक ने सार्वजनिक विचार विमर्श और लोकतंत्र को जो नुकसान पहुंचा है उसका उपचार है विमर्शी लोकतंत्र। और विमर्शी लोकतंत्र के लिए आवश्यक है कि सार्वजनिक क्षेत्र पब्लिक स्फीयर रहे। पब्लिक स्फीयर क्या है बेसिकली? यह हम जिसे सिविल सोसाइटी कहते हैं उसे ही हैबरमास सार्वजनिक क्षेत्र कहता है। सिविल सोसाइटी क्या है? सिविल सोसाइटी क्या है? तो सिविल सोसाइटी में क्या आ सकता है बताइए। तो फॉर एग्जाम्पल एन जी ओज हो गए, एन जी ओज हो गए, वेरियस क्लब्स होते हैं जहाँ पर, क्लब वो नाइट क्लब नहीं, जो क्लब्स होते हैं जहाँ पर पहले लोग जाया करते थे, है ना, बातचीत होती थी, खेलते थे लोग, है ना, मनोरंजन के साधन हुआ करते थे, तो वहाँ पर चर्चा भी होती थी, है ना। फिर जो चाय पे चर्चा होती है ना, नुक्कड़ है ना, और बहुत सारे जगहों पर लोग आपस में चर्चा करते हैं। तो यही सब चीज़ें हैं, यही सब सिविल सोसाइटी का निर्माण करती हैं, यही सब पब्लिक स्फीयर का क्षेत्र है जहाँ पर बेसिकली लोग आपस में बात कर सकें। हैबरमास के अनुसार सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत लोग अपनी विभिन्न समस्याओं पर सार्वजनिक वाद विवाद करते हैं तथा उस समस्या के एक सर्वस्वीकार हल निकालते हैं। जहाँ कभी भी दमन, जुर्म या शोषण हो, वहाँ इसका सार्वजनिक क्षेत्र के द्वारा यानी लोगों के संगठन द्वारा इसका विरोध होना चाहिए। जैसा कि 2011 में अन्ना हजारे का भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन या 2020 का किसान आंदोलन। हालांकि ये दोनों हाईजैक कर लिए गए, अन्ना हजारे जी का तो आंदोलन असफल हो गया, पार्टी बन गई और पार्टी तो आज क्या कमाल कर रही है। फिर किसान विरोधी आंदोलन हुआ 2000, किसान विरोधी नहीं सॉरी किसान आंदोलन हुआ था 2020 में, तो उसका हर्ष देख लिया आपने, तो है ना। तो ये ये देखिए काफ़ी हाउसों में, चाय की थड़ियों में, समाचार पत्रों में सार्वजनिक मुद्दों पर जो विचार विमर्श वाद विवाद होते हैं वो ही सार्वजनिक क्षेत्र है, वही है पब्लिक स्फीयर, बताया ना। हैबरमास ने भ्रष्ट व विकृत लोकतंत्र के विकल्प के रूप में सार्वजनिक क्षेत्र की अवधारणा दी है तथा कहा है कि विज्ञान और तकनीक की बजाय सार्वजनिक क्षेत्र के माध्यम से उपेक्षित व हास्यकृत लोगों के जीवन में चेतना आ सकती है ना। तो अगर आप वॉइस टू वॉइसलेस और स्पीच टू स्पीचलेस देंगे, जो व्यक्ति दबे कुचले हैं जिनकी कोई वॉइस नहीं है, उनको अगर आप वॉइस देंगे और ऐसी वॉइस उनको कम मिलेगी, ऐसी आवाज़ उनको कहाँ मिलेगी? ऐसी आवाज़ें जब आप काफ़ी हाउसों में, चाय की थड़ियों में, समाचार पत्रों में, है ना, लोगों को अपनी बात कहने का मौका देंगे। ऐसा नहीं है किसी लेखक ने अपने विचार व्यक्त कर दिए किसी समाचार पत्र में तो उसको बैन कर दो, ये नहीं होना चाहिए, ये गलत है। तो हो क्या रहा है, यही हो रहा है। जो बुद्धिजीवी हैं उनकी हत्या हो रही है, आपने नाम सुना होगा, उनको नक्सलवादी कह के उनकी अवहेलना कर दी जाती है। तो इससे क्या होता है कि पब्लिक स्फीयर धीरे धीरे और संकुचित होता जा रहा है, लोग डरते हैं, है ना। आज आ, किसी व्यक्ति में हिम्मत नहीं है कि वो वर्तमान है ना सरकार के खिलाफ या कुछ वैसे मुद्दे पर बोल दे। क्यों? क्योंकि मतलब एंटी बीजेपी यानी एंटी नेशनल हो, हो जाता है, मतलब इस प्रकार की विचारधारा बन गई है। तो इसके थोड़ा सा बचने की ज़रूरत है। और हालांकि ये तो हर जगह होता है, हर पार्टी में कुछ न कुछ कमियां हैं, मतलब एक उदाहरण के लिए है, ऐसा कोई वो नहीं है कि किसी भी पार्टी को यहाँ पर फोकस नहीं किया जा रहा है, मतलब एक जो बेसिक धारणा है वो बनती जा रही है। तो जो रेडिकलाइजेशन है वो तेज़ी से बढ़ा है वर्तमान समय में, जो किसी भी हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए अच्छा नहीं। सार्वजनिक क्षेत्र की अवधारणा के तहत ही हैबरमास नव सामाजिक आंदोलन या न्यू सोशल मूवमेंट का समर्थन करते हैं। नारीवादी आंदोलन, पर्यावरण रक्षा आंदोलन, ट्रांसजेंडर के जो आंदोलन है, ट्रांसजेंडर के जो आंदोलन है आदि नव सामाजिक आंदोलन है, न्यू सोशल मूवमेंट है। ये आंदोलन ही समाज की खोई हुई चेतना को लौटा सकते हैं। हैबरमास ने नव सामाजिक आंदोलनों को मौन क्रांति कहा है, साइलेंट रिवोल्यूशन कहा है। क्यों? क्योंकि ये अचानक से ही उभर जाते हैं, है ना। अभी जो मी मीटू वाला मूवमेंट था आपने देखा होगा, बिल्कुल साइलेंट रहा और बहुत सारे लोगों को इसने साइलेंट ही प्रभावित किया, है ना, देश विदेश हर जगह। तो ये साइलेंट रिवोल्यूशन, इतनी पावर होती है इसमें कि ये साइलेंटली बहुत तेज गति क्रांति कर सकता है। इस प्रकार भ्रष्टाचार और विकृत प्रजातंत्र से लड़ने के लिए हैबरमास ने सार्वजनिक क्षेत्र का सिद्धांत दिया। वैधता का संकट यानी लेजिटिमेशन क्राइसिस क्या है? तो हैबरमास ने अपनी प्रसिद्ध कृति लेजिटिमेशन क्राइसिस यानी वैधता का संकट ये उन्नीस सौ पचहत्तर में आती है, में पूंजीवादी समाज व राज्य के समक्ष वैधता का जो संकट आया उसकी व्याख्या की है। तो बेसिकली जो वैधता का संकट आता है, लेजिटिमेशन क्राइसिस आता है, तो जो कैपिटलिस्ट स्टेट है, कैपिटलिस्ट स्टेट है, इसमें तो बहुत सारे और कारण लिखे हैं, उनको भी पढ़ेंगे, लेकिन जो मेन कारण है जो मैंने समझा है चीज़ों को, उसमें ये है कि जो कैपिटलिस्ट स्टेट है, कैपिटलिस्ट स्टेट उसका जब मार्क्सवादियों ने या मार्क्सिस्टों ने उसका जब विरोध किया, कैपिटलिस्ट स्टेट वेलफेयरिस्ट बन गया, अचानक से रातों रात वेलफेयरिस्ट बन गया। और इसने इतना वेलफेयर किया, इतना वेलफेयर किया कि जो कोई भी फॉर एग्जांपल कैपिटलिस्ट है तो एक हद तक तो वेलफेयर को बर्दाश्त कर सकते हैं। वेलफेयर आप करेंगे तो पैसा कहाँ से लाएंगे? तो इन्हीं कैपिटलिस्टों का आप एक प्रकार से उनसे पैसा लेंगे तभी ना लाएंगे। तो कैपिटलिस्ट कुछ समय तक के लिए, कुछ समय के लिए आपको सपोर्ट कर सकते हैं ना, लेकिन एक समय ऐसा आएगा कि वो भी हाथ खड़ा कर लेंगे। लेकिन आपने एक बार वेलफेयर नेचर अपना लिया, लोगों को रेवड़ियाँ बांटना शुरू कर दी, तो आप नेचर से तो सोशलिस्ट हो गए हैं, लेकिन आप हैं बेसिकली कैसे? कैपिटलिस्ट हैं। हैं आप कैपिटलिस्ट, बनते आप सोशलिस्ट जा रहे हैं, तो विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है। ये विरोधाभास कितने दिन तक चलेगा? नहीं चलेगा, है ना। तो एक ना एक दिन क्राइसिस उत्पन्न हो जाएगी, है ना। अब जैसे ही सरकार, है ना, जो ये वेलफेयर की स्कीम है ना, रेवड़ियाँ थोड़ा सा कम करेगी तो जनता आक्रोशित हो जाएगी और रिवोल्ट कर देगी। तो इससे क्या होगा कि अपनी सरकार का ही विरोध करना शुरू कर दिया जाएगा जनता के द्वारा। तो इस प्रकार से लेजिटिमेशन क्राइसिस आएगा। हालांकि इसके और महत्वपूर्ण और महत्वपूर्ण कारण है, उनको भी देखेंगे। पहला है विज्ञान व प्रौद्योगिकी पर ज़्यादा विश्वास। तो ये वर्तमान में विचारात्मक भूमिका, आइडियोलॉजिकल भूमिका निभाने लगे हैं। आज राज्य प्रत्येक समस्या को राजनीतिक क्षेत्र के बजाय विज्ञान व तकनीक की समस्या मानता है। तो हर किसी भी चीज़ का हल नहीं है तो उसको विज्ञान की समस्या मान लिया जाता है, बल्कि वो जो प्रॉब्लम है कोई भी, वो राजनीतिक क्षेत्र से उपजी हुई प्रॉब्लम है, लेकिन उसको विज्ञान और तकनीक की समस्या कहा जाता है। बॉर्डर सिक्योरिटी जो इशू है फॉर एग्जांपल, उसको क्या कह दिया जाता है कि हमारे पास उतने सैटेलाइट नहीं हैं, उतने है ना बॉर्डर को गार्ड करने के लिए उतने जो लेटेस्ट इक्विपमेंट है वो नहीं है, बल्कि उसके मूल मुद्दे को छोड़ दिया जाता है। मूल मुद्दा क्या है कि भारत में जो भारत का जो विभाजन हुआ है वो सही ढंग से नहीं हुआ है, है ना। चीज़ों को समझने की ज़रूरत है, है ना, लोगों की एक्सप्रेशन को देखने की ज़रूरत है, जो उनकी जो मांगे हैं उनको समझने की ज़रूरत है। फिर भारत में जो नक्सलवादी आंदोलन है तो उसको कैसे देखा जाता है कि ये विज्ञान और तकनीक की अ, समस्या है। कैसे कि हम लोग वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहे हैं, वो जहाँ रहते हैं तो उस प्रकार के इक्विपमेंट नहीं बने हैं, जिसके कारण हम वहाँ पहुँच नहीं पा रहे हैं, वो हथियार हमारे पास नहीं है उस लेवल के। लेकिन समस्या क्या है? समस्या तो राजनीतिक है ना, आपने भूमि सुधार सही से लागू नहीं किया, है ना, आपने चीज़ों को गोल मोल कर दिया, तो समस्या क्या है? राजनीतिक है, लेकिन आप इसको बना कौन समस्या रहे हैं? विज्ञान और तकनीक की समस्या बना रहे हैं। विज्ञान और तकनीक ने मानव को भौतिकवादी बना दिया है, वह उत्पादों और वस्तुओं का गुलाम हो गया है, मानव की जो सृजनात्मक क्षमता है वो समाप्त हो गई। तो अगर आप पॉलिटिकल क्षेत्र के जो समस्याएँ हैं उसको पॉलिटिकल क्षेत्र में हल करेंगे तो आप नए नए विचार लेके आएंगे कि कश्मीर समस्या उसको कैसे हल किया जा सकता है। लेकिन अब आप समझ समझेंगे कि कश्मीर समस्या क्या है कि पाकिस्तान हाँ, हमारे पास हथियार नहीं है पाकिस्तान का जो प्रॉक्सी वार है उससे लड़ने के लिए, तो फिर उसका कोई हल नहीं है। लेकिन जिसका जो ओरिजिन ऑफ प्रॉब्लम प्रॉब्लम क्या है, पॉलिटिकल है, और उसे पॉलिटिकली ही डील किया जाएगा। दूसरा है परंपरागत जो संस्थाएं हैं उनका अवसान हुआ है। वैज्ञानिक जानकारी व अति तार्किकता ने उन पौराणिक, धार्मिक और दार्शनिक व्यवस्थाओं से जुड़ी संस्थाओं और प्रतीकों को समाप्त कर दिया है जो परंपरागत समाज में वैधता की स्थापना में सहायक हुआ करते थे। और इसका कारण है व्याख्या का संकट, क्राइसिस ऑफ मीनिंग। तो अब विज्ञान और प्रौद्योगिकी जब हर चीज़ को रेगुलेट करेगी तो परंपरागत संस्थाओं का ह्रास होना तो निश्चित है। तो जो वर्तमान परंपरागत धार्मिक और दार्शनिक व्याख्याएं हुआ करती थी वो एक लेजिटिमेशन क्राइसिस लेजिटिमेसी क्रिएट करती थी, है ना, कंसेंट क्रिएट करती थी लोगों को मन में सरकार के लिए, और उनको धीरे धीरे ह्रास हो रहा है। राज्य का बढ़ता हस्तक्षेप, आधुनिक पूंजीवादी राज्य समाज कल्याण यानी सोशल वेलफेयर के नाम पर उत्पादन और वितरण के क्षेत्र यानी आर्थिक क्षेत्र में ज़्यादा हस्तक्षेप करने लगा है। इस कारण इससे ना तो बुर्जुआ वर्ग खुश है और ना ही सार्वजनिक वर्ग खुश है, है ना, तो ना ही सर्वहारा वर्ग खुश है। तो बुर्जुआ वर्ग, है ना, आपने कैपिटलिस्टों से पैसा लेके बुर्जुआ वर्ग को दिया, लेकिन बुर्जुआ वर्ग को भी उतना तो नहीं दिया ना जितना उसको जरूरत है, तो दोनों असंतुष्ट हो गए। बुर्जुआ हस्तक्षेप चाहता है ना, बुर्जुआ हस्तक्षेप चाहता है, और सर्वहारा और और ज़्यादा हस्तक्षेप चाहता है। तो जो बुर्जुआ वर्ग है वो अहस्तक्षेप चाहता है और जो सर्वहारा है वो ज़्यादा हस्तक्षेप चाहता है। दोनों वर्गों में राज्य ने अपनी महत्ता खो दी है। परिवर्ती पूंजीवादी परिवर्ती पूंजीवाद की परिस्थितियाँ, परिवर्ती पूंजीवाद यानी लेट कैपिटलिज्म में नौकरशाही का हस्तक्षेप बढ़ गया। तो आज ब्यूरोक्रेसी हर चीज़ को कंट्रोल कर रही है। इसका परिणाम क्या हुआ है कि जो कार्य कभी बाजार के हवाले थे वे कार्य व वे समस्याएँ अब अधिकारी तंत्र के हवाले हैं। हैबरमास ने आर्थिक क्षेत्र में राज्य के इस बढ़ते हस्तक्षेप को उत्पादन संबंधों का पुनर्राजनीतिकरण यानी रिपोलिटाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन रिलेशन कहा है। सार्वजनिक क्षेत्र का पतन हो गया। तो अब चाय पर चर्चा बहुत कम होती है। अब कोई चर्चा करता है तो उसे है ना, या तो भक्त कह दिया जाता है या फिर हाँ पप्पू समर्थक कह दिया जाता है। <laughs> तो एक लेवल लगा दिए हैं लोग। भाई अब मतलब एक वैसी चर्चा करो ना, न्यूट्रल चर्चा करो, कोई चश्मा लगाने की जरूरत नहीं। और वैसे भी हम लोग तो political science के विद्यार्थी हैं तो चश्मा तो लगा नहीं सकते हैं। और किसी भी धर्म जाति के प्रति कोई प्रकार का चश्मा लगाकर हम देखेंगे तो आगे चल के हमारा ही नुकसान होने वाला है। आधुनिकता एक अधूरा प्रोजेक्ट है। देखिए यहाँ Lyotard, Jacques Derrida, Michel Foucault आदि विचारक उत्तर आधुनिकतावाद यानी पोस्ट मॉडर्निज्म का समर्थन करते हैं। पोस्ट मॉडर्निज्म बेसिकली ये साइंस का विरोध करता है, ये साइंस से भी बियॉन्ड जाने की बात करता है। ये किसी भी जो सार्वभौमिक सत्य है उसको स्वीकार नहीं करता है ना, जो मेटा नैरेटिव्स है उसका ये विरोध करता है पोस्ट मॉडर्निज्म। तथा ज्ञानोदय इनलाइटनमेंट व महान वृत्तांत मेटा नैरेटिव का विरोध करते हैं। वहीं हैबरमास उत्तर आधुनिकता के कट्टर विरोधी। हैबरमास का मानना है कि अभी तो आधुनिकता ही पूर्ण नहीं हुई है, आधुनिकता का जो प्रोजेक्ट है वो या परियोजना भी अधूरी है। ऐसे में उत्तर आधुनिकतावाद की चर्चा बेमानी। उत्तरी जो अधूरी आधुनिकता है तब पूरी होगी जब प्रजातंत्र में सुधार होगा। अभी प्रजातंत्र में भीड़ तंत्र है <laughs> तो यही है। अब तो कहाँ से आधुनिकता भी पूरी हुई, अभी तो यही आधुनिकता चल रही है। सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार होगा, जब सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार होगा हर व्यक्ति को अपनी बात कहने का मौका मिलेगा, व्यवस्था में बुद्धिसंगतता यानी रैशनैलिटी आएगी, तो सिस्टम होगा वो रैशनैलिटी से चलेगा, रीजन से चलेगा, ना कि धर्म से चलेगा, ना तो जाति से चलेगा। लेकिन ये चीज़ें प्रभावित करती हैं। इस प्रकार हैबरमास आधुनिकता, ज्ञानोदय, सार्वभौमिकता एवं महान वृत्तांतों का समर्थन करते हैं। इस संबंध में उनकी जो आशाओं का केंद्र है वो यूरोप है। आधुनिकता पर हैबरमास की प्रसिद्ध कृति है philosophical discourse on philosophical discourse of modernity, आधुनिकता पर दर्शन चर्चा।
नेक्स्ट है हैबरमास का संचार क्रिया सिद्धांत, communicative action theory of Habermas. Habermas ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक the theory of communicative action, जो कि उन्नीस सौ इक्यासी में आती है, जो सिद्धांत दिया है उसे हम संचारशीलता, अभिव्यक्तिशीलता तथा या संप्रेषणशील क्रिया सिद्धांत कहते हैं। इस महत्वपूर्ण सिद्धांत को हम निम्नलिखित बिंदुओं से समझ सकते हैं। पहला, संचारात्मक क्रिया व समाज, कम्युनिकेटिव एक्शन और सोसाइटी। संचारात्मक क्रिया उन लोगों को एकीकरण के धागे में बांधती है जो समान भाषा बोलते हैं तथा इनके प्रतीक भी एक जैसे होते हैं, है ना। तो जो संचारात्मक क्रिया है, कम्युनिकेटिव एक्शन है, उन लोगों को एकीकरण के धागे में बांधती है जो समान भाषा बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल तमिल लोग, तो तमिल लोग तमिल भाषा बोलेंगे, एक भाषा बोलेंगे, जिनके प्रतीक चिन्ह, तो तमिलों का जो प्रतीक चिन्ह है तो उनको जो कम्युनिकेटिव क्रिया है, कम्युनिकेटिव एक्शन है, वो उनको साथ जोड़ेगी, है ना। तो तमिल तो ठीक है, एक छोटा सा उदाहरण हो गया। भारतीय हैं तो भारतीयों की जो, हालांकि उनकी तो समान भाषा नहीं है, पर फिर भी एक जनरल अगर देखा जाए तो है ना, जनरलाइज किया जा सकता है चीज़ों को, है ना, और उनका एक प्रतीक चिन्ह है ना, भारत का संविधान, है ना। भाषा तो ठीक है, पर है ना, जो संचारात्मक क्रिया है, कम्युनिकेटिव एक्शन है, वो है ना सभी भारतीयों को एक साथ जोड़ती है। भाषा तथा प्रतीकों की एकता के कारण इन व्यक्तियों में सामंजस्य होता है। वर्ग का निर्माण आर्थिक क्रिया से नहीं बल्कि संचार क्रिया के आधार पर होता है। तो कम्युनिकेशन से वर्ग का निर्माण होगा। अगर चार मजदूर आपस में मिलेंगे ही नहीं तो कैसे वो वर्ग का निर्माण करेंगे? जब चार मजदूर को पता ही नहीं चलेगा कि हमारे सहपाठी के साथ क्या हो रहा है तो वो काहे को रिवोल्ट करेंगे? तो सोचेंगे कि हमारी समस्या है, और एक व्यक्ति की समस्या किसी की समस्या नहीं होती। एक व्यक्ति कर क्या लेगा, कुछ नहीं उखाड़ सकता। लेकिन दस जब दस व्यक्ति मिल जाते हैं तो कुछ उखाड़ सकते हैं। तो अगर कम्युनिकेशन ही नहीं होगा दस व्यक्तियों में, चार व्यक्तियों में, तो जानेंगे कैसे? तो इसलिए कम्युनिकेशन बहुत महत्वपूर्ण है। जहाँ कार्ल मार्क्स मानव की जो शोषण है से मुक्ति के लिए यह कहते हैं कि आर्थिक संरचना को बदल दीजिए समाज बदल जाएगा, जबकि हैबरमास कहता है कि संचार क्रिया को बदल दीजिए समाज बदल जाएगा। जो मीडिया है इसको जो पूंजीपति हैं उनके प्रकोप से बाहर कर दीजिए, है ना, समाज बदल जाएगा। संचार की प्रक्रिया, संचार कहाँ से हो रहा है? मीडिया से आज बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसको आप स्वतंत्र छोड़ दीजिए ना। स्वतंत्र मतलब रेगुलेटेड हो, लेकिन इतना ज़्यादा रेगुलेटेड ना हो केवल किसी एक विचारधारा या किसी एक व्यक्ति विशेष की, है ना, चीज़ें ही सामने आए, या कि है ना लोग कुछ भी कहने लगे, वो भी गलत है, है ना। तो कंट्रोल हो, रेगुलेशन हो, लेकिन जो जेन्युइन चीज़ें हैं उन पर कंट्रोल नहीं होना चाहिए। फिर आदर्श कथन समुदाय यानी ideal speech community. Karl Marx मानव को मानव की दमन व शोषण से मुक्ति के लिए क्रांति को आवश्यक मानते हैं। हैबरमास क्रांति के बजाय आदर्श कथन समुदाय यानी आइडल स्पीच कम्युनिटी के माध्यम से सामाजिक आंदोलन खड़ा करना चाहते हैं। उनकी दृष्टि में सामाजिक परिवर्तन का एकमात्र साधन संचार क्रिया ही है, हिंसा या क्रांति नहीं। तो आदर्श जो आइडल स्पीच कम्युनिटी है, कोई समुदाय, गाँव या कस्बा नहीं है, यह तो सामान्य दशा है। इसमें हम रोज़मर्रा के जीवन में संचार करते हैं और सामाजिक समस्याओं के निदान के लिए सार्थक सार्वजनिक चर्चा करते हैं। तो आइडल स्पीच कम्युनिटी क्या, हम कहीं नुक्कड़ में गए, है ना, जो हमारी समस्या है भाई, हमारे यहाँ पानी नहीं आ रहा है, है ना, हमारा नाली में है ना खराब है, तो बोले आप, तो आपका जो लोकल लेवल का लीडर होगा वो चीज़ों को, है ना, दस लोग पंद्रह लोग आप मिले, चीज़ों को उसके सामने गए, तो इससे आपका वो समस्या हल हो गई। यही हो गया आइडल स्पीच कम्युनिटी। अब आपको कोई बोलने ही ना दे, अरे ठीक है चलो कहाँ खराब है क्या खराब है, तो इससे क्या होगा कि जो आपकी जो मूल भावना है वो ख़त्म हो जाएगी। इस प्रकार संचार क्रिया और आदर्श कथन समुदाय में परिवर्तन कर ही सामाजिक और राजनीतिक बदलाव लाया जा सकता है, है ना। तो अगर आप आइडल स्पीच कम्युनिटी में हैं, है ना, आपको मौका मिल रहा है, चार लोग से आप बात कर सकते हैं, है ना, अपनी समस्याएँ बता सकते हैं, तभी ना चीज़ों का है ना, सामाजिक और राजनीतिक बदलाव लाया जा सकता है।
तो नेक्स्ट है विमर्शी लोकतंत्र या डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी। तो बेसिकली डेमोक्रेसी का जो कॉन्सेप्ट है वो डिलिबरेशन ही है। कोई भी डेमोक्रेसी बिना डिलिबरेशन के, बिना टॉक सेंट्रिक हो ये नहीं चल सकती है। तो इसका जो विमर्शी लोकतंत्र है उसका विचार तो हालांकि अभी वर्तमान समय में 1990 के बाद उदित हुआ है, लेकिन इसका जो आदर्श है वो अथेंस का लोकतंत्र रहा है और अथेनियन जो डेमोक्रेसी है उससे ही अपने विचार लेता है। यहाँ पर अरिस्टोटल क्या कहते हैं कि जो कॉमन मैन है उनके पास ज़्यादा विजडम होती है और वो जो लॉ बनाएंगे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, इसके बजाय कि कोई फिलोसफर किंग जो कि प्लेटो का कॉन्सेप्ट है रूल बनाएगा, वो कॉमन मैन को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं। कौन? अरिस्टोटल। तो यह सहभागी लोकतंत्र का ही एक रूप है जो वोट केंद्रित होने की बजाय टॉक सेंट्रिक है, यानी बातचीत केंद्रित है। इसमें प्रत्येक व्यक्ति व समूह बिना किसी बाधा के स्वाधीन व स्वतंत्र रूप में सार्वजनिक मुद्दों पर बहस व विचार विमर्श करते हैं। यह बहुमतवाद की खिलाफत करता है तथा अल्पसंख्यक आवाज़ों को भी महत्वपूर्ण मानता है। तो जब डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है तो जो माइनॉरिटी कम्युनिटी भी होती है वो भी अपनी बातों को रख सकती है।
इसमें जनमतीय संग्रह, जनमत संग्रही गणनात्मक यानी जो मेजोटोरियन कॉन्सेप्ट होता है उसे क्या कहते हैं कि जो डेमोक्रेसी होती है यहाँ पर हेड काउंटिंग होती है, वैल्यू जैसे जो जो कीमत एक एजुकेटेड व्यक्ति की रहती है, वोट की रहती है, वही कीमत एक पुअर व्यक्ति या जो अशिक्षित व्यक्ति है उसकी रहती है। तो डेमोक्रेसी में केवल हेड काउंट किया जाता है, ना कि नॉलेज काउंट किया जाता है या कि क्या वैल्यू है उस व्यक्ति की उसको नहीं काउंट किया जाता है। तो आम सहमति पर महत्व दिया जाता है डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी में। विमर्शी लोकतंत्र में उदार लोकतंत्र के नागरिक स्वतंत्रता और राजनीतिक समानता जैसे विचार समाहित हैं। वहीं प्रत्यक्ष लोकतंत्र से सार्वजनिक मुद्दों पर खुला और स्वतंत्र विचार विमर्श लिया गया है। तो जो डिलिबरेटिव डेमोक्रेसी है वहाँ पर जो उदार लोकतंत्र है यानी लिबरल डेमोक्रेसी है उसके नागरिक स्वतंत्रता और राजनीतिक समानता ये विचार लिए गए हैं। और जो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र है, डायरेक्ट डेमोक्रेसी है, उससे आ, क्या लिया गया है कि सार्वजनिक मुद्दों पर खुला और स्वतंत्र विचार विमर्श किया जाए। इसमें नागरिक सद्गुणों, पारस्परिक सम्मान व नागरिक बंधुता पर बल दिया जाता है। विमर्शी लोकतंत्र के लिए भिन्न भिन्न विचारक अलग अलग शब्दावली का प्रयोग करते हैं। पहला जॉन ड्राइजेक, ये क्या कहते हैं? ये डिस्कर्सिव डेमोक्रेसी, ये महत्वपूर्ण शब्द है, इसको याद रखिएगा, तर्कमूलक लोकतंत्र, ये जॉन ड्राइजेक का कॉन्सेप्ट है। फिर आयरस मेरियन यंग, ये रेडिकल फेमिनिस्ट हैं, इन्होंने संरचनात्मक लोकतंत्र यानी कम्युनिकेटिव डेमोक्रेसी की बात की है, कम्युनिकेटिव डेमोक्रेसी। और सिमोन चेम्बर्स, ये तर्क बुद्धिवादी लोकतंत्र यानी रीजनेबल डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट देती हैं। और फिलिप पेटिट, इनका महत्वपूर्ण है, वर्तमान में इनसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, संघर्षपूर्ण लोकतंत्र है ना, स्ट्रगल डेमोक्रेसी। तो विमर्शी लोकतंत्र के समर्थक विद्वान और उनसे संबंधित पुस्तकें, तो जॉन राल्स की है पॉलिटिकल लिबरलिज्म, पॉलिटिकल लिबरलिज्म ये उन्नीस सौ तिरानवे में बुक आती है। जॉन डाइजेक डिस्कर्सिव डेमोक्रेसी उन्नीस सौ नब्बे में बुक आती है। जोशुआ कोहेन या जे, जे जोशुआ कोहेन व जे रोजर्स, इनकी बुक का क्या नाम है? On democracy colon towards a transformation of American society, ये उन्नीस सौ तिरासी में बुक आती है। और एमी गटमैन व डेनिस थॉमसन की बुक है डेमोक्रेसी एंड डिसएग्रीमेंट, ये उन्नीस सौ छियानवे में बुक आती है। और हैबरमास की बिटवीन फैक्ट्स एंड नॉर्म्स, ये उन्नीस सौ छियानवे में बुक आती है। तो अब हैबरमास और पार्किंसंस की जो गली का कॉन्सेप्ट है उसको देखते हैं। हैबरमास के वैधता का संकट यानी लेजिटिमेशन क्राइसिस को समझने के लिए उनके संप्रेषण या संचार क्रिया सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ कम्युनिकेटिव एक्शन को समझना आवश्यक है। हैबरमास के संप्रेषण क्रिया सिद्धांत में प्रसिद्ध अमेरिकन समाजशास्त्री टॉलकॉट पार्सन के प्रकारात्मक सिद्धांत यानी फंक्शनल थ्योरी से शब्दावली ली गई है और यह शब्दावली है गली, तो जी से गोल यानी गोल ओरिएंटेड चीज़ें होनी चाहिए। फिर यल से लेटेंसी यानी यथास्थिति बनी रहे, अडेप्ट अडेप्टेशन होना चाहिए, अनुकूलन होना चाहिए और इंटीग्रेशन एकीकरण होना चाहिए। तो प्रत्येक व्यवस्था ये चार प्रकार के फंक्शन करती है। लक्ष्य तो उदाहरण के लिए विश्वविद्यालय एक व्यवस्था है, निकटवर्ती समुदाय में उच्च शिक्षा का प्रसार करना इसका लक्ष्य है। तो ये किसी भी सिस्टम का, किसी भी सिस्टम का फॉर एग्जांपल अगर हम यूनिवर्सिटी को लेते हैं तो यूनिवर्सिटी क्या है, एक सिस्टम है और इसका उद्देश्य क्या है, उच्च शिक्षा का प्रचार करना। अनुकूलन, तो अब ये अडेप्टेशन कैसे करेगी, तो बदलते परिदृश्य के अनुसार व्यवस्था द्वारा स्वयं में बदलाव लाना अनुकूलन है। तो अब यूनिवर्सिटी में जो है ना, मतलब भारत में ये कहा जाता है कि वोकेशन सेंट्रिक यूनिवर्सिटीज़ नहीं है, है ना, ऐसी जो जो इंडस्ट्रीज़ को डिमांड है और जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जा रहा है, दोनों चीज़ें अलग अलग है, जिससे कि भारत में स्किल सेट मैच नहीं हो पा रहा है, जॉब्स उतने बन नहीं पा, पा रहे हैं। इसके लिए अब अनुकूलन होगा। अनुकूलन क्या होगा कि अब यूनिवर्सिटीज़ में भी उस तरह के कोर्सेज या ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स या वोकेशन ट्रेनिंग चीज़ें लाई जाएँ, जिससे कि जो अंतर है जो इंडस्ट्रीज़ को चाहिए और इंडस्ट्री जो इंडस्ट्रीज़ को चाहिए और जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जा रहा है उसके अंतर को पाटा जा सके। तो ये बदलते परिदृश्य के अनुरूप व्यवस्था द्वारा स्वयं में बदलाव लाना अनुकूलन है। उदाहरण के लिए विश्वविद्यालय द्वारा बदलते माहौल के मुताबिक धार्मिक शिक्षा की बजाय वैज्ञानिक, तार्किक व अर्थशास्त्र की शिक्षा देना। फिर लेटेंसी क्या है, तो उदाहरण के लिए बदलती शिक्षा के द्वारा समाज में क्रांति व आमूलचूल परिवर्तन नहीं होना चाहिए। परिवर्तन स्वीकार्य है पर यथास्थिति बनी रहनी चाहिए। तो अब ऐसा नहीं है कि हमको एकेडमिया और इंडस्ट्रिया के जो अलायंस है उसको बनाने के लिए हम पूरी तरह से एकेडमिक को छोड़ ही दें, है ना, पूरी तरह से वोकेशन सेंट्रिक हो जाएं या हम पूरी तरह से बाजार मार्केट ओरिएंटेड हो जाए, नहीं, ऐसा भी नहीं है। ऐसा स्थिति बनी रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि अरिस्टोटल क्या कहता है कि जो चेंज होता है तो इनएविटेबल है, यानी चेंज तो होगा, लेकिन अपन को चीज़ों को इस तरह से मैनेज करना पड़ेगा कि कोई रेडिकल चेंज ना हो। रेडिकल चेंज ना हो। क्यों रेडिकल चेंज क्यों नहीं होना चाहिए किसी भी समाज में? रेडिकल चेंज क्यों जो थिंकर्स हैं वो उसको सपोर्ट नहीं करते हैं? क्यों? क्योंकि रेडिकल चेंज, फॉर एग्जांपल आपके पास कोई एक मकान है, आपने रेडिकली चेंज कर दिया और पूरा मकान ढहा दिया। अब आपको पता चला कि नहीं, कुछ चीज़ें मकान में कुछ चीज़ें ही गड़बड़ थी। तो फॉर एग्जांपल आपने एक कमरा है, उस पर पंखा लगे हुए, पंखा को हटा दिया या कि उसकी दीवार में पेंट दूसरा लगा दिया। तो आप पीस मील इंजीनियरिंग करेंगे, धीरे धीरे परिवर्तन करेंगे तो चीज़ों को बदलने का आपके पास मौका रहता है। कोई चीज़ आपको पसंद नहीं उसको आपने हटा दिया, या कोई चीज़ और ऐड करनी है तो उसको जोड़ दिया। लेकिन अगर आपने कमरे को ख़त्म ही कर दिया तो फिर उसमें अब क्या संभावना रह जाएगी, अब तो फिर नया ही बनाना पड़ेगा। इसलिए पीस मील जो धीरे धीरे जो सुधार होते हैं उनको लाया जाता है और ये लोगों को भी अच्छा लगता है। लोग भी है ना अब रेडिकली परिवर्तन कर दें कि अब है ना जो उन्नीस सौ नब्बे के दशक में क्या हुआ था, भारत में गठबंधन का राज आया, गठबंधन तो अस्थिर सरकारें आई, तो बहुत सारी है ना जो विचारक थे उन्होंने कहा कि भारत को अब प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ जाना चाहिए, या कि स्वतंत्रता के पश्चात भारत क्यों प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी की तरफ नहीं गया? क्यों? क्योंकि भारत में पहले से ही पार्लियामेंट्री सिस्टम था, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड हो चुका था, है ना। लोगों ने उसको कैसे काम करता है उसको देख लिया था, इसलिए परिवर्तन धीरे धीरे किया गया, है ना। रेडिकली परिवर्तन अगर कर दिया जाएगा तो लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो ये चीज़ें हैं, थोड़ा सा लेटेंसी बरकरार रहनी चाहिए। फिर इंटीग्रेशन, उदाहरण के लिए विश्वविद्यालय की व्यवस्था है, इसके विभिन्न भागों विभागों यानी अध्यापक, विद्यार्थी, परीक्षा विभाग, पुस्तकालय, खेल कूद, रिसर्च में समन्वय का समन्वय व एकीकरण होना चाहिए, है ना। अब ऐसा नहीं हो कि जो प्राध्यापक पढ़ा रहे हैं और जो खेल कूद में हो रहा है या रिसर्च में हो रहा है उसका कोई आपस में समन्वय नहीं है, एकीकरण नहीं है, तो चीज़ों को इंटीग्रेटेड भी होनी चाहिए, है ना, एक क्रमबद्धता होनी चाहिए, ऐसा भी होना चाहिए। तो हैबरमास ए और जी को व्यवस्थाएं कहते हैं, ए और जी को व्यवस्थाएं कहते हैं, यानी एडेप्टेशन और गोल्स को क्या कहते हैं, व्यवस्थाएं कहते हैं। इन व्यवस्थाओं में मैक्स वेबर की विवेकशीलता यानी रैशनैलिटी का गुण होता है। विवेकशीलता, तार्किकता तात्पर्य व्यक्ति को व्यवस्था या मशीन का पुर्जा बनना है, उसके खुद की इच्छाएं आकांक्षाएं नहीं होती। तर्क से जो तर्क, तार्किकता का क्या अर्थ है, रैशनैलिटी का क्या अर्थ है कि व्यक्ति को व्यवस्था या मशीन का पुर्जा बनना है, उसकी खुद की इच्छाएं आकांक्षाएं नहीं होती हैं। तो Max Weber legal rational bureaucracy का कॉन्सेप्ट देते हैं, लीगल रैशनल ब्यूरोक्रेसी का कॉन्सेप्ट देते हैं। तो वो ब्यूरोक्रेट से केवल यही एक्सपेक्ट करते हैं, वही एक्सपेक्ट करते हैं, यही आकांक्षा रखते हैं कि वो जो नियम बना दिए गए हैं एग्जीक्यूटिव द्वारा या कि लेजिस्लेचर द्वारा, उसको केवल इम्प्लीमेंट करे, अपना दिमाग ना लगाए, है ना। अगर कोई चीज़ गरीबों को बांटनी है और जिसके लिए थ्रेशोल्ड है कि उसकी एक गरीब की आय या एक व्यक्ति की आय, है ना, सौ रुपये से कम होनी चाहिए, तो अगर कोई व्यक्ति उस क्राइटेरिया को माप नहीं कर रहा है, उस क्राइटेरिया पर खरा नहीं उतर रहा है, तो उसको वो चीज़ें डिनाई कर दी जाए, भले वो गरीब है या कि नहीं। तो केवल अपना बुद्धि नहीं लगाओ, आप जो तार्किकता के आधार पर जो बन गया है, है ना, बुद्धि इन द सेंस कि आप अपने इमोशंस को उसमें मत जोड़िए, है ना, इमोशंस को आप मत जोड़िए। आप जो लीगली रूप से जो दे, दे, दे दिया गया है या कि जो आपको कह दिया गया है, है ना, वही है, वही करिए, जो रैशनल है वही करिए। और आई और एल यानी आई माने इंटीग्रेशन और एल माने लेटेंसी, तो इसमें जीवन विश्व यानी लाइफ वर्ड है, ये क्या है, लाइफ वर्ड है। यहाँ व्यक्ति में संप्रेषणीय क्रिया यानी कम्युनिकेटिव एक्शन होता है। संप्रेषणीय क्रिया का अर्थ है पारस्परिक सहभागिता, लेकिन मीडिया, धन व सत्ता के बल पर इस संप्रेषण क्रिया को पूंजी वर्ग स्वतंत्र और स्वायत्त नहीं रहने देता है, इसे हैबरमास उपनिवेशीकरण कोलोनाइजेशन कहते हैं। तो ये बात है। तो चलिए यहाँ से हम हैबरमास को समाप्त करते हैं। होप कि आप लोगों को ये चीज़ें अच्छी लगी होंगी। बीच में शिकायतें थी कि सर केवल पढ़ाइए मत, मतलब इसको पढ़िए बस मत, समझाइए भी। तो समझाना इसलिए नहीं हो पा रहा था क्योंकि इसमें जो कंटेंट है बहुत मतलब है थोड़ा सा इसका लेंदी है, तो इसलिए टाइम ज़्यादा ना लगे, इसके लिए थोड़ा सा उन चीज़ों को अवॉइड किया जाता था। और वैसे भी आप लोग तो ज़्यादा उसको सपोर्ट कर नहीं रहे हैं, पर फिर ठीक है और चलेगा। तो चलिए मिलते हैं, अगर आपको चीज़ें अच्छी लग रही है तो उसको लाइक सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं अगले थिंकर के साथ। तब के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.